HRI education.
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं आप सभी का HRI education की तरफ से और मेरा नाम है रवि। तो दोस्तों, ये जो modern history चल रही है, आधुनिक भारत का इतिहास, उसका ये छब्बीसवां लेक्चर है। ऑलरेडी 25 लेक्चर अपलोड हो चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे वो जाकर देख लीजिए। बहुत ही बेसिक से बताया गया है, अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। तो 25वें लेक्चर में हमने पढ़ा था लॉर्ड इरविन के बारे में पढ़ा था, जिसका टाइम पीरियड 1926 से 1931 तक था। viceroy हम पढ़ रहे हैं, जैसा कि आप जानते हैं, अगर आपने पिछले वीडियो देखे होंगे। तो इस 26वें लेक्चर में हम पढ़ेंगे लॉर्ड वेलिंगटन के बारे में, जो इकतीसवें नंबर पे वाइस गवर्नर जनरल, अब ये viceroy था इकतीसवें नंबर पे। नाम क्या है इसका? लॉर्ड वेलिंगटन। लॉर्ड वेलिंगटन, जिसका टाइम पीरियड रहेगा 1931 से 1936 तक। अगर दोस्तों आपको याद हो, इसके पहले लॉर्ड इरविन के टाइम पर आपने जो पढ़ा था, आपको कुछ याद होना चाहिए, कुछ क्या सभी चीज़ें याद होनी चाहिए। अगर आप आगे वीडियो पढ़ रहे हैं तो पिछले वीडियो आपको पूरी तरीके से मालूम होने चाहिए, नहीं तो ऐसे ही पढ़ते जाएंगे तो दिमाग पे बोझ हो जाएगा, तो आपको डिफिकल्ट लगेगा। हर लेक्चर को दो दो तीन तीन बार पढ़ के क्लियर कीजिए, उसके बाद आगे जाइए, नहीं तो आप ही के लिए दिक्कत होगी। तो लॉर्ड इरविन के बारे में इसके पहले पढ़ा था आपने, आपने देखा होगा लॉर्ड इरविन के टाइम पर साइमन कमीशन आया था, और जिस वजह से जो उसका विरोध करते समय लाला लाजपत राय की जी की मृत्यु हो गई थी लाठीचार्ज में, आप जानते होंगे अगर पढ़ा होगा आपने। और प्रथम जो गोलमेज सम्मेलन था लंदन में, वो हो चुका था, 1930 में हुआ था 12 नवंबर में। और ये गांधी जी और ये लॉर्ड इरविन के टाइम पर गांधी इरविन समझौता हुआ था, हस्ताक्षर किए गए थे उस समझौते पर, वो 4 मार्च 1931 में किया गया था, जिसके कारण से सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है उसको स्थगित किया गया था, जो कि गांधी जी के द्वारा चलाया गया था, आप जानते होंगे। तो आज के इस वीडियो में लॉर्ड वेलिंगटन के बारे में पढ़ते हैं, चलिए देखते हैं इसके बारे में। तो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि 1931 से 1936 तक ये भारत का viceroy रहा था, और इसके समय में 7 सितंबर से 2 दिसंबर तक 1931 में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन हुआ था। याद है आपको प्रथम गोलमेज का सम्मेलन का क्या किसके काल में हुआ था? लॉर्ड इरविन। लॉर्ड इरविन में प्रथम और लॉर्ड वेलिंगटन में द्वितीय हुआ था, ठीक है। तृतीय भी इसी में होगा, याद रख लीजिए ऐसी, अभी अब वो आगे आएगा, ठीक है। इस सम्मेलन में गांधी जी ने कांग्रेस की ओर से प्रतिनिधित्व मतलब नेतृत्व किया था, प्रतिनिधित्व जो है वो गांधी जी ने किया था। अब 3 जनवरी 1932 को दोबारा सविनय अवज्ञा आंदोलन चालू कर दिया गया गांधी जी के द्वारा। क्यों चालू किया गया? क्योंकि जो सेकेंड गोलमेज सम्मेलन हुआ था इससे संतुष्ट नहीं हो पाए थे गांधी जी और फिर से उन्होंने ये सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट कर दिया था। उसके बाद देखिए महात्मा गांधी जी और अंबेडकर के बीच में, उसके बाद देखिए महात्मा गांधी और अंबेडकर के बीच में 24 सितंबर 1932 को पूना का समझौता हुआ था। पूना समझौता क्या था मैं आपको बताता हूँ अच्छे से। इस समझौते का कारण बताने से पहले अगली लाइन देख लीजिए, आपको समझ में आएगा कि अगस्त 1932 में ना, सितंबर से पहले अगस्त आया ना, एक महीने पहले, एक महीने पहले अगस्त 1932 में मैकडोनाल्ड ने प्रसिद्ध सांप्रदायिक निर्णय की घोषणा की थी। इसी कारण ये पूना का जो समझौता करना पड़ा। वो सांप्रदायिक निर्णय क्या था, जैसा कि हम जानते हैं कि अंग्रेजों ने धर्म के नाम पर लोगों को अलग करना शुरू कर दिया था भारत में, तब भी उनका पेट नहीं भरा। अब उन्होंने जाति के नाम पर अलग करना शुरू कर दिया लोगों को। तो उन्होंने क्या कि सांप्रदायिक निर्णय लिया है, या आप कह सकते हैं सांप्रदायिक पंचाट, सांप्रदायिक पंचाट भी कहा जाता है, सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा की। और इसके अनुसार क्या था, जो हिंदुओं में जो दलित समाज के लोग थे उनको पूरी तरीके से हिंदुओं से अलग करने के लिए उनका भी निर्वाचन मंडल जो है माइनॉरिटी की तरह अलग उन्होंने घोषित करवा दिया। जैसे उन्होंने मुस्लिम के लिए अलग निर्वाचन मंडल किया था, हिंदुओं के लिए अलग चुनाव वाली प्रक्रिया थी ना, वैसे ही निर्वाचन मंडल जो है वो उन्होंने कहा कि जो दलित समाज के लोग होंगे उनके लिए भी अलग रहेगा, जिससे गांधी जी बहुत ही नाराज हो गए। गांधी जी उस समय जेल में थे और जेल में ही उन्होंने उपवास किया था। तो उसके बाद क्या हुआ, मदन मोहन मालवीय जी की कोशिश के द्वारा यह समझौता हुआ। महात्मा गांधी जी और अंबेडकर के बीच में यह समझौता हुआ। यह समझौता क्या था, आपको दिख रहा होगा कि इनका निर्वाचन मंडल, इनका जो चुनावी प्रक्रिया वो हमारे में ही रहेगी, मगर इनको अलग से आरक्षण दिया जाएगा, ठीक है। और हम जानते हैं जो दलित समाज के लोग थे उनको गांधी जी ने हरिजन का नाम दिया था, हरिजन, ठीक है। हरिजन का मतलब होता है भगवान के लोग, हरिजन, ठीक है, उनको नाम दिया गया था। आप वीडियो देखेंगे गांधी जी वाला, गांधी जी के ऊपर पूरी डिटेल बताई गई, उसमें आपको सब बताया गया है। तो अभी तक जो है वो आरक्षण चलता आ रहा है। ये समझौता जो हुआ था ये मेन कारण था, ठीक है। गांधी जी, महात्मा गांधी जी और बी आर अंबेडकर दोनों के बीच में ये समझौता हुआ था, पूना का समझौता उसे कहा जाता है। इस ए, समझौते में होने में जो उन्होंने मदद की थी, मदन मोहन मालवीय जी ने मदद की थी, मदन मोहन मालवीय जी ने। उसके बाद देखिए दिसंबर 1932 में लॉर्ड वेलिंगडन के समय ही तृतीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन लंदन में हुआ। अभी तक दो सम्मेलन ऑलरेडी हो चुके हैं और तृतीय सम्मेलन भी हो गया है, ठीक है। दिसंबर 1932 ईस्वी में यह सम्मेलन पूरी तरीके से खत्म हो गया था। ये जो सम्मेलन था लगभग एक महीने चला था, 17 नवंबर से स्टार्ट हुआ था और 25 दिसंबर से तक चला था, ठीक है। इस तृतीय गोलमेज सम्मेलन में बहुत बड़े-बड़े फैसले आए थे। इस फैसलों में, इसके फैसले में ये सबसे जो बड़ी घटना थी ये थी भारत सरकार अधिनियम 1935 को पारित किया गया, ठीक है। सबसे बड़ी घटना ये थी। जो हमारा संविधान है तो वो मेन क्या है, यही भारत सरकार अधिनियम 1935 का ही है। और इसमें क्या थे, इसमें टोटल 321 अनुच्छेद थे और 10 अनुसूचियां थी इस अधिनियम में। और बाकी जो चीज़ें हैं हमने आपको वीडियो बनाई दिया कि जो भारतीय संविधान के स्रोत हैं, किस किस देशों से क्या क्या लिया गया है, वो हमने आपको वीडियो बना दिया, आप जाकर देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। और इसी के टाइम पर बिहार में ना 1934 में बहुत ही भयंकर भूकंप आया था। ये सब पूछा तो नहीं जाएगा, मगर याद है बहुत भयंकर भूकंप आया था इसी के टाइम पर बिहार में। तो ये सब बातें आपको याद होनी चाहिए लॉर्ड वेलिंगडन के बारे में। तो इसके बाद जो बत्तीसवें नंबर पे viceroy हैं, उस जिसका नाम है लॉर्ड लिनलिथगो, जिसका टाइम पीरियड जो रहेगा 1936 से 1943 तक रहेगा, ठीक है। और यही था जिसका टाइम पीरियड सबसे ज़्यादा था। viceroy की हम बात कर रहे हैं, जितने भी viceroy थे उन viceroy में से सबसे ज़्यादा जो टाइम पीरियड था इसी का था, लॉर्ड लिनलिथगो। याद रखिएगा, लॉर्ड लिनलिथगो का जो पूरा नाम था वो था Victor Alexander John Hope Linlithgow था इसका पूरा नाम, ठीक है। हमें लिनलिथगो ही पढ़ना है बस, बाकी सब छोड़िए, इसका कुछ भी नाम हो हमें क्या लेना देना है, घर ले जाए अपना नाम। और देखिए उसके बाद लॉर्ड लिनलिथगो 1936 ईस्वी से 1943 ईस्वी तक भारत का सबसे लंबे समय तक viceroy, याद रखिएगा viceroy है ये, viceroy, ठीक है, viceroy रहा था। लॉर्ड लिनलिथगो के समय में पहले चुनाव कराए गए, सबसे पहली बार चुनाव हुए लॉर्ड लिनलिथगो के टाइम पर। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये घटना है, ठीक है। स्वतंत्रता के पहले पहली बार चुनाव कब हुए थे, किसके टाइम पर? लॉर्ड लिनलिथगो के टाइम पर हुए थे। अब ये जो चुनाव हुए थे ना, इस चुनाव का जो परिणाम था वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पक्ष में रहा था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पक्ष में रहा था। इन्होंने ना 11 प्रांतों में से 8 प्रांतों पर विजय दर्ज कर ली थी। राष्ट्रीय कांग्रेस ने 8 प्रांतों में विजय दर्ज कर ली, मतलब सरकार बनाई थी। तो जो पूर्ण बहुमत था वो 6 प्रांतों से मिली थी, ठीक है। जो 2 प्रांत थे वहां पे सरकार बनाई थी, मगर जो छः पूरी तरीके से जीते थे, ठीक है? छः में बहुमत था, बाकी जो दो थे उसमें बहुमत नहीं था, मगर इन्होंने आठ प्रांतों में अपनी सरकार बनाई थी ग्यारह में से, ठीक? इसके बाद देखिए कांग्रेस ने ग्यारह में से आठ प्रांतों में अपनी सरकारें बनाई थी, जिसमें छः जो है पूर्ण बहुमत था। बताई दिया हमने आपको। एक सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हो गया, जो कि चला एक सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस से दो सितंबर 1945 तक चलेगा, ठीक है। और इस विश्व युद्ध में अंग्रेजों का हो गया बुरा हाल, देखेंगे आप। अब भारतीय को भी इस युद्ध में भेजा गया, इंडियन को भी इस युद्ध में भेजा गया, जो भारतीय सैनिक थे उनको भी भेजा जाने लग गया, जिसका कांग्रेस ने बहुत विरोध किया था, ठीक है। लॉर्ड लिनलिथगो ने August prastav 8 अगस्त 1940 में रखा। वो क्या हुआ था, ये जो August prastav था ये मेन था माइनॉरिटी जो थे मुस्लिम वर्ग के लोगों थे, मुस्लिम जो लीग थी ऑल India मुस्लिम लीग को खुश करने के लिए ये मुस्लिम समाज को कुछ ऑफर दिए गए थे, इसमें अच्छी अच्छी उनके लिए छूट दी गई थी August prastav में, तो जिससे मोहम्मद अली जिन्ना खुश हो गए थे, जो कि ऑल India लीग उस समय अध्यक्ष थे मुस्लिम लीग के, जो पार्टी थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने के हरिपुरा अधिवेशन में 19 फरवरी 1938 ईस्वी को सुभाष चंद्र बोस को अध्यक्ष चुना गया था। तो याद रखिए सुभाष चंद्र बोस को दो बार अध्यक्ष चुना गया था राष्ट्रीय ये क्या कांग्रेस का, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का। पहली बार तो 38 में, 1938 में हरिपुरा गुजरात में है ये, हरिपुरा में, ठीक है। और दूसरी बार जो है त्रिपुरी अधिवेशन में, त्रिपुरी ये कहाँ पे है, ये मध्य प्रदेश में जबलपुर में। याद रखिएगा त्रिपुरा नहीं है ये, त्रिपुरा तो नॉर्थ ईस्ट आई जगह वो नहीं है, त्रिपुरी, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस पुनः कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए, दूसरी बार चुने गए, मगर ये उनको अच्छा नहीं लगा गांधी जी को, परंतु गांधी जी के विरोध के चलते उन्होंने त्याग पत्र दे दिया। तथा उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस ने खुद की पार्टी बनाई, जिसका नाम था फॉरवर्ड ब्लॉक नाम के एक नई पार्टी का गठन किया गया, ठीक है। और देखिए द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीयों को सम्मिलित किए जाने के विरोध स्वरूप ही कांग्रेसी मंत्रिमंडल ने 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को त्याग पत्र दे दिया। पूरी कांग्रेस मंत्रिमंडल ने क्या कर दिया, त्याग पत्र दे दिया 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को।
क्योंकि हमने आपको बताया कांग्रेस जो थी पार्टी खुश नहीं थी, क्योंकि भारतीय जो सैनिक थे उनको द्वितीय विश्व युद्ध में भेजा जा रहा था। तो याद रखिएगा 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस इसी डेट को जो मुस्लिम लीग थी वो इसको मुक्ति डे मनाती थी, मुक्ति दिवस इसी डेट को मनाया था उन्होंने, ठीक है, मुक्ति दिवस इसी दिन को मनाया था। और आप जानते हैं इसके बाद 1940 में August prastav आएगा और जो कि माइनॉरिटी को खुश करने के लिए आया था, और जिसके कारण जिन्ना जो थे मुस्लिम लीग का जो अध्यक्ष था जिन्ना, उसने द्वितीय विश्व युद्ध में हेल्प की थी अंग्रेजों की, ठीक है। और देखिए इसके बाद लिनलिथगो के समय में पहली बार 1940 ईस्वी में पाकिस्तान की मांग की गई, पाकिस्तान की मांग की गई मुस्लिम लीग के द्वारा, जिसका अध्यक्ष मोहम्मद जिन्ना था। 1940 में पाकिस्तान की मांग हुई थी, याद रखिएगा कब मांग हुई थी, 1940 में, किसके टाइम पे, लिनलिथगो के टाइम पर। इसी दिन अर्थात वही दिन मैंने बताया ना, थोड़ा सा पीछे लिख दिया, 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को मुस्लिम लीग द्वारा मुक्ति दिवस के रूप में मनाया गया। 1942 ईस्वी में cripps mission भारत आया। cripps mission ही क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये मिशन जो था ये किसकी अध्यक्षता में था, स्टैफर्ड क्रिप्स की अध्यक्षता में था, इसलिए इसे cripps mission कहा जाता है। 1942 में आया था। अब द्वितीय विश्व युद्ध में जापान ने हालत कर दी थी बुरी अंग्रेजों की, रंगून तक पूरा अधिकार कर लिया था, तो उनको डर था कि ना जापान का, तो उन्होंने cripps mission भारत में लाए। ये जो एक टीम आई जिसका नेतृत्व ये क्रिप्स कर रहे थे, उन्होंने आके जो पार्टी थी कांग्रेस पार्टी और जो लीग पार्टी थी उनको समझाने की कोशिश की, क्या कहा हम एकजुट होके हम हमारा साथ दीजिए आप, हमें एक यूनियन बनाना है, क्योंकि इनको डर था ना अंग्रेजों को, बाहर वालों से क्या लड़ेंगे, जब अंदर ही होता रहेगा तो बाहर से क्या होगा, इसी तरीके से हमारे हाथ से सत्ता चली जाएगी। तो ये पूरी बात जो है समझ चुकी थी कांग्रेस पार्टी, तो कांग्रेस पार्टी ने इसका बहुत ही विरोध किया। तो उसी बात से क्या हुआ, इस cripps mission को गांधी जी ने क्या कहा था, एक अच्छा सा नाम दिया था कि cripps mission जो है पोस्ट डेटेड चेक है, वो भी एक फर्जी बैंक का, किसी फर्जी बैंक का यह पोस्ट डेटेड चेक है जिसकी डेट चली गई है। ऐसा बताया था कि जब जरूरत थी हमें तब तो आपने ये ऐसा ऑफर दिया ही नहीं, अब आपकी बुरी हालत है तो आप किसी भी तरीके से यहाँ खड़े नहीं हो पाओगे, आपको तो यहाँ से भागना ही पड़ेगा। तो इस कारण से ये कहा गया था। इसका मतलब आप समझ ही जाएंगे क्यों कहा था, ठीक है, फीलिंग के साथ। उसका देखिए 9 अगस्त 1942 ईस्वी में कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया था। और याद रखिए मोहम्मद जिन्ना की पार्टी ने भारत छोड़ो आंदोलन का भी विरोध किया था, भारत छोड़ो आंदोलन का विरोध किया था। और ये भी याद रख लीजिए 1943 में, 1943 में बंगाल में बहुत ही ज़्यादा भयानक अकाल पड़ गया था, इसी के टाइम पर, लिन लिथगो के टाइम पर। तो ये सब बातें आपको याद रखनी है लॉर्ड लिन लिथगो के बारे में, जिसका टाइम पीरियड रहा 1936 से 1943 ईस्वी तक। तो इसके बाद वाला वीडियो आखिरी वीडियो होगा viceroy, जो कि दो viceroy बचे हुए हैं, लॉर्ड वेवेल और इसके बाद जो है लॉर्ड माउंटबेटन, जो कि आखिरी viceroy होगा भारत का। और लॉर्ड माउंटबेटन को आप ये भी कह सकते हैं, जब भारत आज़ाद हो गया, थोड़े दिनों तक ये रहा था, तो ये स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल था, ठीक है। जब भारत आज़ाद नहीं था, ये आखिरी viceroy है, हमने आपको बता ही दिया। लॉर्ड माउंटबेटन की जब बारी आई उसकी बात मैं कर रहा हूँ। मगर जब भारत आज़ाद हो गया था उन्नीस सौ उनतालीस में, तो वही हमारा क्या था, प्रथम गवर्नर जनरल था स्वतंत्र भारत का। और उसके बाद स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल जो होंगे वो राजा गोपालचारी जी होंगे, चक्रवर्ती राजा गोपालचारी। और वही पहले होंगे और आखिरी भारतीय भी वही होंगे, क्योंकि फिर वो पोस्ट हटा दी गई, ठीक है। तो ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। स्क्रीन पर आपके चार वीडियो आ रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो हैं, देख लीजिएगा। फिर से बता रहा हूँ, गवर्नर जनरल जितने वीडियो बार बार देखिएगा, इंटरेस्ट के साथ देखिएगा। छोटे छोटे वीडियो इसलिए बनाए गए हैं, आपको मज़ा भी आएगा। और जल्दी से इसको पूरा तैयार कर लीजिए, आगे आने वाली सभी परीक्षाओं में आपके काम आएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।